दोस्तों एक मिनट रुक जाइए, जो भी चीज़ें आपने थंबनेल और टाइटल में पढ़ी वो मैं बिल्कुल भी नहीं बोल रहा हूँ, ठीक है, ये मेरा ओपिनियन नहीं है। इधर बगल में आप स्क्रीनशॉट देखिए, ये बंदा बोल रहा है, आप साफ साफ इसमें देख सकते हो लिखा हुआ है कि मेरा खाना, मेरा ऑर्डर जो भी देने के लिए आएगा वो एक मुस्लिम डिलीवरी बॉय नहीं होगा। दोस्त आप सभी लोगों को अगर नहीं पता है तो मैं बता दूं, जब आप zomato और swiggy कंपनी से ऑर्डर करते हो अपना खाना तो आपको एक ऑप्शन दिया जाता है कि आप खाने के ऑर्डर के साथ साथ में एक मैसेज डाल सकते हो। उस मैसेज में बेसिकली आप ये ये चीज़ें डाल सकते हो कि खाना आराम से लाना या फिर खाना ठंडा नहीं होना चाहिए, या फिर कुछ भी तरीके से, जैसे किसी को कोल्ड ड्रिंक वगैरह मंगाना हुआ एक्स्ट्रा चीज़ें, तो वो उसमें एक ऑप्शन होता है, तो उसमें लिख करके कस्टमर डाल सकता है। लेकिन देखिए दोस्त, इस कस्टमर की बेवकूफ़ियत देखिए, इसने क्या किया कि वहाँ पर साफ-साफ ये चीज़ लिख दिया कि जो भी डिलीवरी बॉय मेरा खाना देने के लिए आएगा वो मुस्लिम नहीं होना चाहिए, अगर वो मुस्लिम हुआ तो वो मेरा खाना कैंसिल कर दे, मेरा खाना देने के लिए मत आए। दोस्त क्या मामला है, क्या चीज़ें हैं, पूरी स्टोरी विस्तार से पूरी कहानी मैं आपको बताऊंगा आज की इस वीडियो में। मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को शुरू से लेकर के लास्ट तक जरूर से देखोगे, और अगर थंबनेल और टाइटल देख करके आपको बुरा लगा होगा तो उसके लिए मैं तहे दिल से आपसे माफ़ी चाहता हूं। जब दोस्त मैंने ये चीज़ें देखी तो मैं अंदर से मतलब पूरा मुझे यार बहुत ज़्यादा बुरा लगा, तो मुझे लगा कि आप लोगों के साथ में शेयर करना चाहिए। मैं सोच रहा था यार वीडियो बनाऊँ ना बनाऊँ, बनाऊँ ना बनाऊँ, लेकिन मैंने फाइनली सोचा कि चलो ठीक है आप लोगों के साथ में बता देते हैं। आप सभी लोग जानते हो कि इस तरीके के आ, आ, मतलब घटना को कोई भी न्यूज़ चैनल, बड़े-बड़े चैनल्स वगैरह नहीं कवर करते, ठीक है, ये काफ़ी आम बात और छोटी सी बात लगती है उनको। लेकिन दोस्त मुझे लगा कि आ, मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूं, तो प्लीज़ गाइस प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को शेयर करना, मैं हाथ जोड़ करके रिक्वेस्ट करता हूं। दोस्त यार चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर से करिएगा, वीडियो लाइक करने के साथ साथ नीचे लाल कलर का बटन आपको दिखेगा, उसे दबा करके बेल आइकन कॉल पे सेलेक्ट कर लेना। ये दोस्तों मुझे पता है कि ये थोड़ा सा सेंसिटिव मामला है, सेंसिटिव बोले तो थोड़ा सा भावनाओं को ठेस पहुंचाने वाला। एक तो वैसे ही इंडिया में हिंदू मुस्लिम चलता रहता है और ऊपर से कुछ ऐसे लोग सामने आ जाते हैं, इस तरीके का स्टेटमेंट जो है कि दे देते हैं। दोस्त मामला क्या है वो चीज़ें कवर करने के साथ साथ में मैं वीडियो में अपना ओपिनियन भी शेयर करूंगा कि मैं इस चीज़ के बारे में क्या सोचता हूं। तो मैं फिर से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को शुरू से लेकर के लास्ट तक देखिएगा। देखिए दोस्तों होता क्या है कि हैदराबाद के एक कस्टमर ने swiggy या पता नहीं zomato से खाना ऑर्डर किया। खाना ऑर्डर करने के बाद में क्या किया कि उसने वहाँ पर एक खास तरीके का मैसेज छोड़ा कि भैया मुझे मुस्लिम डिलीवरी बॉय बिल्कुल भी नहीं चाहिए। अब दोस्त ये क्या है कि इसका स्क्रीनशॉट डिलीवरी बॉय ने <laughs> सोशल मीडिया पे शेयर कर दिया। भाई आजकल डिलीवरी बॉय भी काफ़ी ज़्यादा एडवांस हो गए। जैसे ही इसका स्क्रीनशॉट सोशल मीडिया पे शेयर किया गया बहुत ही तेज़ी से वायरल हो गया।
हालांकि इसकी जो मतलब डिटेल थी इस कस्टमर की, उसको उसने ब्लर वगैरह कर दिया, चलो इतना तो ठीक है। फिर क्या हुआ, बहुत ज़्यादा वायरल होने लग गया और कई लोगों ने भाई, बहुत ज़्यादा लोगों ने इस कस्टमर को बहुत ही भला बुरा सुनाया। देखिए दोस्तों, किसी ऑर्गेनाइजेशन के कोई हेड है, उन्होंने जो है कि मतलब खास इस स्क्रीनशॉट को शेयर करते हुए कंपनी से अपील किया कि जितने भी लोग, चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, जितने भी लोग डिलीवरी पर्सन का काम करते हैं, उनसे अपील की कि आप इस तरीके के ऑर्डर को बाइकआउट करो, इस तरीके के ऑर्डर को एक्सेप्ट बिल्कुल भी मत करो। अब देखिए, सुनने में ये भी आ रहा है कि मध्य प्रदेश के कोई मिनिस्टर है, उन्होंने भी इस पर जो है कि साफ साफ अपना जो है कि गुस्सा जाहिर किया कि भाई इस तरीके के कस्टमर को बाइकआउट करना चाहिए, क्योंकि दोस्त देखो, इस तरीके के जो गंदी सोच वाले इंसान होते हैं, समाज में जो बुराई है यही लोग फैलाते हैं, ठीक है। सौ में से सौ लोग खराब नहीं होते हैं, उसमें से एक एक कहावत होती है, अगर दस सेब रखा हुआ है उसमें से अगर एक खराब होगा तो सब खराब हो जाएंगे। तो इसी तरीके का कुछ सीन है। अब दोस्त इस तरीके का मामला ये कोई पहला नहीं है, ठीक है, कि मतलब बाइकआउट किया जा रहा है कि हाँ इस तरीके से बोल रहे हैं कि हिंदू लेकर के आए, मुस्लिम लेकर के आए, इस इस मतलब खाने को धर्म के साथ में जोड़ रहे हैं, ऐसा ये कोई पहला मामला नहीं है। आप याद करिए 2019 में zomato के साथ में ऐसा ही हुआ था, किसी बंदे ने बोल दिया था कि ऐसा ऐसा मुस्लिम ना लेकर के आए ये वो, तो उसमें भी लोगों ने बोला था कि भाई खाने को धर्म के साथ जोड़ करके मत देखो, खाना खुद ही एक धर्म होता है। देखिए दोस्त, मेरा मानना यह है कि भाई देखो, जिस भी कस्टमर ने इस तरीके का किया तो मैं समझ सकता हूँ कि इसके पीछे उसकी दो मेंटेलिटी रही होगी। सबसे पहला कि वही जो विरोधी लोग होते हैं, जो हिंदू को मुस्लिम से हेट करते हैं, मुस्लिम वाले जो हिंदू को हेट करते हैं, कुछ कुछ लोग होते हैं विरोधी, ठीक है, तो या तो इस व्यक्ति की मानसिकता वो रही होगी, या तो दूसरा पहलू भी हो सकता है, जैसे लोग बोलते हैं ना कि जो लोग नॉनवेज वगैरह नहीं खाते हैं, नॉनवेज शायद वही उसी को बोलते हैं ना, मैं <laughs> उतना कंफर्म नहीं हूँ, तो जो लोग नॉनवेज वगैरह नहीं खाते तो उनकी कुछ ऐसी मेंटलिटी होती है कि मुस्लिम बिरादरी जो होती है वो लोग नॉनवेज खाते हैं, तो अगर वो लोग मेरा फूड लेकर के आएंगे तो ऐसा वैसा सीन सब आप समझ रहे हो, मैं खुल करके बोलना नहीं चाहूँगा। लेकिन दोस्त मैं यहाँ पर आपको बता दूं कि सभी मुस्लिम नॉनवेज का सेवन भी नहीं करते हैं, और ऐसा नहीं है कि जितने हिंदू हैं वो नॉनवेज ही नहीं खाते हैं, ऐसा भी नहीं है। ज़रूरी नहीं है कि जो हिंदू डिलीवरी बॉय आपका खाना देने के लिए आएगा तो वो नॉनवेज नहीं खाता होगा, इसकी कोई भी गारंटी नहीं है। तो दोस्त यहाँ पर मतलब इस तरीके से करना थोड़ा सा मुझे समझ में नहीं आता है कि इंसान का सबसे पहले तो कोई धर्म नहीं होता, ठीक है। देखो दोस्त यार, हिंदू मुस्लिम सब आकर के आप लोग यहीं बनते हो, ऊपर से सब इंसान बन के ही आते हैं, तो इन चीज़ों का लोगों को मतलब ख़ास तरीके से ध्यान रखना चाहिए। और अगर बंदे की ये मेंटेलिटी रही होगी कि हिंदू मेरा मुस्लिम खाना लेकर के आएगा तो वो नॉनवेज खाता होगा, तो उसने खाने को टच कर दिया तो वो ये हो गया वो हो गया, अगर ऐसी मेंटेलिटी है तो भाई हिंदू अगर कोई लेकर के आता तो ये मतलब बिल्कुल कोई गारंटी नहीं थी गाइस कि वो हिंदू नॉनवेज नहीं खाता होगा, क्योंकि आजकल सभी आप सभी लोगों को पता है, मुझे कुछ भी बताने की जरूरत नहीं है। अब दोस्त मेरा ओपिनियन तो यही है भाई, सबको इंसान की नज़र से देखो, हिंदू और मुस्लिम कुछ भी नहीं होता है।